हाय गाइस, लास्ट वीडियो में हमने पार्टिकल्स ऑफ मैटर के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में स्टडी किया था, साथ ही साथ सॉलिड, लिक्विड, गैस ये जो मैटर की स्टेट्स होती है इनके बारे में भी जानकारी ली थी। तो चलो गाइस आगे वाला पार्ट शुरू करते हैं। Guys can matter change its state? चलो गाइस देखते हैं। गाइस ये तो आपने नोटिस किया होगा, जब हम सॉलिड को हीट करते हैं तो सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है, लिक्विड को जब हम हीट करते हैं तो लिक्विड गैस में कन्वर्ट होती है, और जब गैस को हम ठंडा करते हैं, कूल करते हैं तो गैस लिक्विड में कन्वर्ट होती है, और जब लिक्विड को हम और ठंडा करें तो लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट होता है। ठीक है, तो गाइस जब ए सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो उसे फ्यूजन कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्यूजन, ध्यान में रखना। जब लिक्विड गैस में कन्वर्ट होती है तो उसे वेपराइजेशन कहते हैं। वेपराइजेशन, इवेपोरेशन नहीं, इवेपोरेशन तो हम बाद में पढ़ने वाले हैं गाइस। और जब एक गैस लिक्विड में कन्वर्ट होती है तो उसे क्या कहते हैं? कंडेंसेशन कहते हैं। कंडेंसेशन, ध्यान में रखना, कंडेंसेशन। और जब ये लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट होती है तो उसे क्या कहते हैं? सॉलिडिफिकेशन। सॉलिडिफिकेशन, ध्यान में रखना गाइस। यहाँ ऐसा भी होता है जब सॉलिड गैस में कन्वर्ट होता है और गैस सॉलिड में कन्वर्ट होता है विदाउट कन्वर्ट इनटू लिक्विड, तो उसे कहते हैं सब्लिमेशन। सब्लिमेशन, ध्यान में रखना, विदाउट कन्वर्ट इनटू लिक्विड, यानी जब कोई solid without convert into liquid gas में कन्वर्ट होता है और जब कोई gas without convert into liquid सीधा सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो उसे सब्लिमेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? सब्लिमेशन कहते हैं। तो यहां तक आपको समझ में आया होगा गाइस। यहां हम बात करते हैं इवेपोरेशन की। इवेपोरेशन क्या होता है, ठीक है, इवेपोरेशन क्या होता है बात करते हैं इवेपोरेशन की। सिंपल सी बात है गाइस, इवेपोरेशन क्या होता है जानेंगे आगे हम। देखो गाइस, इवेपोरेशन क्या होता है, लिक्विड, जो लिक्विड के बारे में आपको पता है क्या, लिक्विड तो कोई भी लिक्विड होता है इसका क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट होता है। क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट होता है लिक्विड का। तो कोई भी लिक्विड जब बॉइलिंग पॉइंट से पहले उसका चेंज होता है वेपर्स में, किसमें? वेपर में। किसी भी लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट से पहले वेपर में चेंज होता है तो उसे क्या कहते हैं? इवेपोरेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? इवेपोरेशन।
या कोई भी टेम्परेचर, किसी भी टेम्परेचर पर कोई भी लिक्विड बॉइलिंग पॉइंट से पहले चेंज होता है वेपर्स में, तो क्या उसे कहते हैं? इवेपोरेशन कहते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखना है। साथ ही साथ दोस्तों आपको समझना चाहिए कि ये जो इवेपोरेशन है ये किन चीजों की वजह से बढ़ता है। तो पहला जो कारण है वो है टेम्परेचर। टेम्परेचर, अबे टेम्परेचर क्या होता है? देखो गाइस, जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है, क्या होता है? इंक्रीज, तो इवेपोरेशन का रेट भी क्या होता है? बढ़ता है। क्या होता है? बढ़ता है। और जब टेम्परेचर डिक्रीज होता है तो इवेपोरेशन का जो रेट होता है वो भी क्या होता है? कम होता है। क्या होता है? कम। यानी ध्यान में रखना, टेम्परेचर इंक्रीज रहेगा तो इवेपोरेशन बढ़ेगा, टेम्परेचर डिक्रीज रहेगा तो इवेपोरेशन कम होगा। फॉर एग्जाम्पल आपको पता होगा, आप समर के सीजन में जब कपड़े सुखाते हो, कौन से सीजन में? समर में, तो कपड़े क्या होते हैं? फटाक से सूख जाते हैं। लेकिन वही रेनी सीजन में आप कपड़े सुखाते हो तो रेनी सीजन में क्या होता है? कपड़े सूखने में वक्त लगता है। क्यों ऐसा होता है? रेनी सीजन में टेम्परेचर क्या होता है? डिक्रीज रहता है, ठीक है, और समर सीजन में टेम्परेचर इंक्रीज होता है। तो आपको समझ में आया होगा टेम्परेचर का क्या असर होता है इवेपोरेशन के ऊपर। Then जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है सरफेस एरिया। कौन सा है? Surface area. इसका क्या मैटर करता है भाई? तो देखो surface area, surface area guys, जब सरफेस एरिया बढ़ता है तो टेम्परेचर, तो इवेपोरेशन का रेट भी बढ़ता है। यानी सरफेस एरिया अगर ज्यादा रहेगा, यानी सरफेस एरिया इंक्रीज होगा तो इवेपोरेशन का रेट भी इंक्रीज होगा, और सरफेस एरिया कम होगा, डिक्रीज होगा, तो इवेपोरेशन भी क्या होता है? कम होता है। फॉर एग्जाम्पल गाइस, देखो आप कपड़े जो होते हैं ना, कपड़े, वो कपड़े क्या करते हो? फैलाकर सुखाते हो। क्या करते हो? फैलाकर सुखाते हो कपड़े, ठीक है। फैलाकर सुखाने से क्या होता है, ये जो सरफेस एरिया होता है ना, कपड़ों का जो सरफेस एरिया होता है ये इंक्रीज होता है। क्या होता है? इंक्रीज होता है। इंक्रीज होने की वजह से क्या होता है, जो इवेपोरेशन का रेट होता है वो बढ़ता है और फटाक से कपड़े सूख जाते हैं। लेकिन वही कपड़े अगर वही कपड़े अगर हम फैलाकर सुखाते नहीं तो क्या होता है, इवेपोरेशन का स्पीड क्या होता है, कम होता है, और कपड़े सूखने में क्या होती है, देर होती है। क्या होती है? देर। तो उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है ह्यूमिडिटी। गाइस आपको पता होना चाहिए ह्यूमिडिटी क्या होती है। ए, ह्यूमिडिटी बहुत ही आसान है गाइस। ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी क्या होता है? Amount of water present in atmosphere. जो एटमॉस्फेयर होता है ना, इसमें बाष्प होता है, तो जितना बाष्प ज्यादा रहेगा तो इवेपोरेशन का रेट क्या होगा? कम होगा। ध्यान में रखना, कम। और ह्यूमिडिटी कम रहेगी तो इवेपोरेशन भी बढ़ेगा, यानी ह्यूमिडिटी ज्यादा रहेगी तो इवेपोरेशन कम होता है। यानी देखो, अगर एटमॉस्फेयर में पहले से ही वाटर है तो इवेपोरेशन क्या होगा? कम ही होगा। और अगर एटमॉस्फेयर में पहले से ही ह्यूमिडिटी कम है तो वहां क्या होता है? इवेपोरेशन बढ़ता है। क्या होता है? इवेपोरेशन बढ़ जाता है। तो ध्यान में रखना है आपको, तो ध्यान में रखना है आपको, ह्यूमिडिटी अगर ज्यादा रहती है तो इवेपोरेशन कम होता है, ठीक है। और ह्यूमिडिटी अगर कम होती है तो इवेपोरेशन बढ़ता है, ठीक है। ध्यान में रखना है, ह्यूमिडिटी यानी क्या? Amount of water present in atmosphere, ठीक है, तो उसे ह्यूमिडिटी कहते हैं। देन गाइस जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है विंड स्पीड। आप उसे वाइंड भी बोल सकते हो और विंड भी उसका प्रोनाउंसिएशन कर सकते हो। तो यहां हम करेंगे wind, wind speed. Guys wind speed क्या होता है? देखो विंड स्पीड, देखो गाइस विंड स्पीड क्या होता है, बहुत ही आसान है गाइस। आपने, आपने नोटिस क्या होगा, जो कपड़े होते हैं ना, कपड़े, तो ये जो कपड़े होते हैं जब बाहर विंड का स्पीड ज्यादा होता है ना, तो ये जो कपड़े होते हैं फटाक से सूख जाते हैं। क्या होते हैं? फटाक से सूख जाते हैं। और वही अगर विंड का स्पीड कम होता है तो ये जो कपड़े होते हैं ये सूखने में क्या होती है? देर लगती है, ठीक है। समझना चाहिए, अगर विंड स्पीड ज्यादा होता है, हाई होता है, तो इवेपोरेशन का रेट भी कैसा होता है? हाई होता है। और अगर विंड स्पीड वही कम होता है तो इवेपोरेशन का रेट भी क्या होता है? डिक्रीज होता है। क्या होता है? डिक्रीज होता है। तो आपको ध्यान में रखना है। तो विंड स्पीड जो होता है वो भी मेन काम करता है इवेपोरेशन का स्पीड कम होना या ज्यादा होना, ठीक है। तो विंड स्पीड भी एक फैक्टर होता है इवेपोरेशन का रेट कम हो, कम होना या ज्यादा होने के लिए, ठीक है। तो यहां तक आपको समझ में आया होगा। गाइस देखो एक बार फिर आपने नोटिस की होगी क्या इवेपोरेशन के कारण कूलिंग होती है, इवेपोरेशन कॉजेस कूलिंग। तो बिल्कुल सही है गाइस, इवेपोरेशन के, इवेपोरेशन से क्या होता है? कूलिंग होता है। Evaporation causes cooling, evaporation, evaporation causes cooling. तो गाइस सही है, इवेपोरेशन अगर होता है तो उसकी वजह से क्या होता है? कूलिंग होता है। आपने नोटिस क्या होगा, तुम्हारी मम्मी हमेशा क्या करती रहती है, जब समर सीजन आता है तो मम्मी को आपने बाहर आंगन में पानी छिड़काते हुए देखा होगा। तो ऐसा क्यों होता है? तो बाहर का जो सरफेस होता है ना हमारे आंगन का, तो उसका टेम्परेचर क्या होता है? बढ़ता है, ठीक है, तो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से हमें गर्मी महसूस होती है। तो गर्मी कम होने के कारण हमारी माँ क्या करती है, हमारा जो आंगन होता है वहाँ क्या करते हैं, पानी डालती रहती है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है, बाहर का जो टेम्परेचर होता है वो क्या होता है, कम होता है। क्या होता है, कम होता है। तो आपको समझ में आया होगा इवेपोरेशन के कारण क्या होता है, कूलिंग होता है। क्या होता है, कूलिंग होता है। ध्यान में रखना, समझ में आ रहा है ना गाइस। वैसा ही कुछ क्या होता है, देखो आपने नोटिस क्या होगा, जब आप क्या करते हो आइसक्रीम खाते हो किसी गिलास में, तो आपने नोटिस किया होगा जो ग्लास होता है, गिलास होता है, इस ग्लास के बाहर आप अपने स्मॉल स्मॉल वाटर के ड्रॉप्स देखे होंगे। इसमें अगर आइस होता है यानी आइसक्रीम वगैरह होता है ना, आप, आप लोग खाते हो आइसक्रीम से, आइसक्रीम खाते हो तो आपको ये जो सरफेस होता है ना, किसका, गिलास के सरफेस के बाहर आपने नोटिस किया होगा क्या आते हैं, स्मॉल स्मॉल वाटर ड्रॉप्स आते हैं। स्मॉल स्मॉल वाटर ड्रॉप्स आपने नोटिस किए होंगे। तो ऐसा क्यों होता है? सिंपल सी बात होती है गाइस, ये जो एटमॉस्फेयर होता है ना, एटमॉस्फेयर, इस एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी होती है। क्या होती है? ह्यूमिडिटी। इस ह्यूमिडिटी यानी क्या होता है, amount of water present in atmosphere. तो उसकी वजह से अंदर का जो टेम्परेचर होता है वो कैसा होता है, कम होता है। कैसा होता है, कम होता है। आइस होता है ना, इसमें आइसक्रीम यानी बहुत ठंडा होता है, तो अंदर का गिलास के अंदर का टेम्परेचर जो होता है वो कम होता है। इसी, इसकी वजह से जब बाहर के जो स्मॉल स्मॉल वाटर के ड्रॉप्स होते हैं, एटमॉस्फेयर में जो स्मॉल स्मॉल वाटर के ड्रॉप्स होते हैं, वो यहाँ उसका कन्वर्टिंग किस में होता है, स्मॉल स्मॉल वाटर ड्रॉप में होता है। तो आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो गाइस ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना है, और ये वीडियो आपको ज़्यादा पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना है। मिलते हैं एक नए वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, ऑलवेज कीप स्माइलिंग।